पापा नोर्वे मम्मी नोर्वे बहिया नोर्वे दातू नोर्वे जाने नोर्वे कुत्ते को भी नोर्वे जाना है कैदी को भी नोर्वे जाना है हर किसी को नोर्वे जाना है हेलो एवरिवन कैसे हैं आप सब उमीद है अच्छे ही होंगे और अच्छे ही रहना है तो आज हम आपको नोर्वे की सेर करवा ही देते हैं बहुत डिमांड हो रही थी कि सर घूमने जाना है लोगडाउन हो रहा है कहीं ले चलो तो चलो फिराच नौर्वे ओ नौर्वे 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 तो Norway में क्या है कि Norway में सब को जैसे कि पता है नहीं पता तो पता चल जाएगा 6 मीने दिन और 6 मीने रात तो रात 6 मीने रात मलब 6 मीने सोना है और 6 मीने जागना है ऐसा नहीं है कुछ वैसे ही होता है जैसा हमारे भारत में होता है चलो कुछ बड़े ही interesting facts जो हैं नौर्वे के आज आपको सुनने को मिलेंगे सबसे पहले तो नौर्वे की बात करें तो नौर्वे में education pre माता पिता ना पढ़ाएं लेकिन government आपको पढ़ाएगी और आपकी पढ़ाई पर पूरा खर्चा करेगी किसी देश में भी पढ़ना हो खर्चा government करेगी किताबे पढ़ने की फिदरत तो हर किसी के यहां खून में बसी हुई है साल भर 5000 रप्या तो किताबों पर ही खर्च कर देते हैं पढ़ने का इतना केड़ा इतना केड़ा बस पुछो मत कुता तो यहां नहीं बांद सकते कहीं भी आगर आप कुत्ते को अपने साथ लेकर जाओगे तो गले में पट्टा नहीं बांद सकते बांधना इलाओड ही नहीं है क्या करें मजबूरी हो तो ही तो यहां की भाशा की बात करें तो यहां की जो भाशा है वो लेटिन है छोर फेक्ट्स पर बढ़ते हैं 1905 से पहले यह स्वीडन के साथ था मतलब स्वीडन और नौर्वे एक ही देश थे उसके बाद दोनों टापस में नहीं बनी तो अलग-अलग हो गए यह और बात यहां पर जो FM है प्रता ही नहीं है चलता नहीं क्योँ अलाओड ही नहीं है कौकि यह digital के मामले में बहुत आगे है 12 सिंगा की तो ऐसी की तैसी यहां पर जापर 12 सिंगा को तो बर्दाश ही नहीं कर दे क्योंकि इनकी संख्या इतनी ज़्यादा है सिनका तो सफाया करने पर देवे हैं यहां अगर कोई बच्चा बड़ा होकर पुलिस बनना चाता है तो भाई तीन साल की स्टेडी जूरी है कोई भी पुलिस में जा सकता है इसमें और जो कैदी है क्योंकि बड़ा शान्त प्रिये देश है भाई यहां ना तो मृत्यू फांसी की सजा है ही नहीं यहां तो कि साल की जाद से जाद सजा मिलेगी और फैसिलिटिस आहाहा फैसिलिटिस का तो पूछो ही मत आपको एसी की विवस्ता इंटरनेट की विवस्ता और HD, LED, TV जितना मर्जी देखो मोजें मोजें यहां के जो लोग आप बात है प्रति व्यक्ति आये शालिस लाग आप बात है और तेल उत्पादन में कर लो हमसे कोई मुकावला ना तेल इतना तेल इतना तेल तम ही नहीं होगा लेकिन यहां पर फिर भी तेल की कीमत सबसे जादा है तो कि यहां की सरकार का माना है रेया वरन को बचाओ तो तेल के प्राइस खूब बढ़ाओ खूब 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 गबबर सिंग से भी जादा विश्यव का सात्वा धनी देश है और पूरे यूरोप की अगर हम बात करें जितने भी देश यूरोप के अंदर है उसमें इसका नमबर दूसरा नौर्वे कहां पर है सबी को पता होगा नहीं पता तो भई जान लो यह उत्री उगलार्द में है जिसको नौर्थ कोल कहते है रहन सेहन का तो यहां पर पूछ ही मत अका जो स्टंडर्ड है यूएस से से भी आच गुना बहतर मतलब कोन नहीं चाहेगा यहां पर यारवा शान्ती प्रिये देश है और दीरे दीरे क्राइम खतम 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 और बिल्कुल ही आने वाल टाइमें कितने वर्क किलोमेटर शेतर में फैला है और यहां की अगर राजधानी की बात करें तो यहां की राजधानी ओसला है कितने वर्क लाग पचासी जार दोसो तीन शिक्षा के उपर तो यहां पर हर साल प्रतिव्यक्ति पर 14,000 डोलर खर्च किये जाते हैं एक्स कमाई नहीं चुपाते क्या बात है कैसी गोवर्मेंट है कैसे लोग हैं यहां पर कोई भी इंसान अपनी सेलरी अपनी जितनी भी इंकम है कुछ भी नहीं चुपाता अब फेयर है कोई 420 सी नहीं कोई करप्शन नहीं एक इंटरस्टिंग बात 2011 के अंदर यहां पर मखन मखन मिलता ही नहीं था मखन अनकी इतनी ज़्यादा शोर्टेज कि बस उसकी तो स्मगलिंग ही शुरू हो गई थी सुनकर बड़ा अजीब लगा होगा 50 ग्राम मखन 50 अमरी की डोलर तक पहुंच गया ना कमाल का फैक्ट कमाल की बात प्रतम विश्यूद हम नहीं जाएंगे त्वित्य विश्यूद हम नहीं जाएंगे हम नहीं जाएंगे हम युद करेंगे ही नहीं हमारे लिए युद बना ही नहीं है सुनकर आपको इतना जीब लगेगा नौर्वेय ना तो प्रतम विशवयूद ना ही दुटें विशवयूद किसी के अंदर ही involved नहीं हुआ शामिल ही नहीं हुआ हम तो भई शांत पृए बंदे हैं, ना हम किसी से लडएंगे ना किसी से चगडएंगे तो इन्होंने कोई involvement नहीं दिखाई 17 माई को तो यहाँ पर इस देश का राश्चे दिवस है जाता है एक ओर खतरनाक बहुत TV देखने के लिए तो यहाँ भई लाइसेंस देना पड़ता है साल का 30,000 प्या किसको गौवर्मेंट को गर आप अपने घर TV रखते हैं, TV को चलाते हैं तो भई 30,000 प्या गौवर्मेंट को देना पड़ेगा अगर एजुकेशन फ्री है तो भई TV फ्री नहीं है एदियों को जेल में LED AC फ्री है भई लेकिन TV फ्री नहीं है जो एक साइमन सूजी फिश होती है न भई यहाँ यहीं उत्पत्ती होई है इसकी साइमन सूजी फिश की और यहाँ पर 50,000 से ज़्यादा आइसलेंड है आइसलेंड तो समझते हो न कुछ और फैक्ट्स की बात करते हैं फटा फट नहीं समझोगे अच्छी बात नहीं है दुनिया की सबसे लंबी सुरंग 24.5 किलोमीटर नौर्वे में है नोबल शांती पुरुसकार ओसलो नौर्वे में दिया जाता है दुनिया का सबसे दुरस्त विप नौर्वीजियन शेत्र में है नौर्वे की 120 मीन लंबी सीमा रूस से लगती है प्रथम UN महासचीव नौर्वे थे नौर्वीजियन भाषा के दो संस्क्रण है नौर्वे नहीं जो आपकी जो आधनिक या प्राचीन स्किंग का अविश्कार ही हुआ था स्किंग तो समझते हो ना और शीत काली अलंपिक भी नौर्वे में होता है बड़े ही शांतरी के सूता है यूरोप का सबसे बड़ा जंगली हिरन का जुंड यहीं रहता है बलब से जंगली हिरन यूरोप का इतने शांतरी देश में रहता है और नौर्वे में एक जवाला मुखी भी है क्यों ना हम पीछे रहें भई जो आलमों की भी तो चाहिए आपर, नोर्वे की नोर्वे, नोर्वे को नोर्वे, नोर्वे को नोर्वे, नहीं कहा जाता, कम से कम नोर्वे में तो नहीं, क्रेजी भाषा में नोर्वीजियन कहते हैं, करलो भात, मलब नोर्वे वाले अपने आपको नोर्वे नहीं कहते, तो तो अपने आपको क्या बोलते हैं नौर्वेजियन बोलते हैं हम उनको नौर्वे बोल रहे हैं और वह नौर्वेजियन पनीर का टुकड़ा किसको पसंद है सब को पसंद है इसकी शुरुवात भी नौर्वे ने की जो पनीर स्लाइट है नौर्वे नौर्वे ने पनीर क्या environment है उच्छो ही मत बल्ली बल्ले उमीद है आपको आज नौर्वे के जो facts है नौर्वे के बारे में तुना होगा अच्छा लगा होगा देखा है या views है तो उमीद है लाइफ में आप भी कभी ना कभी नौर्वे जरूर जाएं मेरे चैनल को subscribe, like और share करना विल्कुल मत भ कर दो क्या है?